हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जब से क्लास वन के रिजल्ट आए हैं तब से बहुत सारे माता पिता के कमेंट आ रहे हैं कि उनका वेटिंग लिस्ट आ गया है तो कितने वेटिंग लिस्ट वाले को चांस मिलेगा, और हम ऐसे कमेंटों का जवाब देने में असमर्थ महसूस कर रहे हैं। हम अगर जवाब दे भी देते हैं तो हमें एक गिल्टी फील होता है कि कहीं सही होगा कि नहीं सही होगा, और मेरे जवाब के इंतजार में ही आप लोग बैठे ना रह जाओ, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगे तो इसे दोबारा भी देखिएगा। और इसमें पूरी लॉटरी प्रक्रिया ही समझाऊंगा। लॉटरी प्रक्रिया मतलब वेटिंग के बाद जो लॉटरी प्रक्रिया है, वेटिंग वाले की जो प्रक्रिया है उसको समझाऊंगा। अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो आपको कमेंट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप खुद से समझ पाएंगे कि आपका नंबर आएगा या नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कितने वेटिंग लिस्ट वाले को मिल सकता है चांस। वेटिंग में चांस, वेटिंग में चांस समझने के लिए हमें उनका कोटा समझना पड़ेगा। इस वीडियो में इन्हीं को शामिल किया हूं। तो सबसे पहले हम देख लेंगे कि इस वीडियो में मैं क्या-क्या शामिल किया हूं। तो आरटी कोटा में चांस शामिल किया हूं, सर्विस category में chance, S C S T O B C N C L quota में चांस, एस जी सी कोटा में चांस, दिव्यांग पी डब्ल्यू डी कोटा में चांस, वेटिंग लिस्ट वाले पेरेंट क्या करें और वेटिंग लिस्ट वाले पेरेंट के कमेंट्स, तो ये सब इसमें शामिल किया हूं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और एक एक करके देख लेते हैं। आरटी कोटा में चांस, ये पहली लिस्ट होती है इसलिए इसमें रिस्फलिंग नहीं होती है, यानी जितने बच्चे एडमिशन नहीं लेते उतनी ही सीट खाली होती है, इसलिए इसमें वेटिंग को चांस तो मिलता है लेकिन वेटिंग का नंबर कम आगे बढ़ता है। मतलब जो नंबर देखने में है कि आपका वेटिंग नंबर तीस है, चालीस है, ऐसा बहुत आगे फर्स्ट लिस्ट में नहीं बढ़ती है। आरटी में पच्चीस परसेंट आरक्षण है, इस हिसाब से इसमें वेटिंग से कुछ बच्चे आते ही हैं, मतलब इसकी सेकंड लिस्ट लगभग आएगी ही आएगी सभी स्कूलों में, तो आप वहां पता करते रहें। सर्विस category में चांस, ये सबसे महत्वपूर्ण वेटिंग लिस्ट होती है। इस लिस्ट में category 1 से category 5 या 6 तक सभी का वेटिंग नंबर बढ़ते क्रम में होता है। इस लिस्ट में सभी बच्चों का नाम होता है क्योंकि जितने बच्चे फॉर्म भरते हैं उन्हें कोई ना कोई सर्विस category चुननी रहती है। इस लिस्ट से यह भी पता लग जाता है कि कुल कितने एलिजिबल बच्चों ने फॉर्म भरा था। तो ये लिस्ट में आपको नंबर, वेटिंग नंबर कैसे मिलता है, जैसे ही category 1 का वेटिंग नंबर चल रहा है, अगर मान लीजिए category 1 में 45 लोग का वेटिंग आया तो जो category 2 शुरू होगा, सर्विस category 2 शुरू होगा, वहाँ 46 से शुरू हो जाएगा और ऐसे ही आगे बढ़ते जाता है। तो केवल इसमें आपको वेटिंग नंबर अपना देखना है, जिसका वेटिंग नंबर कम है उसको चांस मिल सकता है। इसकी सेकंड थर्ड लिस्ट वेटिंग वाइज आती है, category वाइज नहीं, यानी इस लिस्ट में वेटिंग 1 से आगे की वेटिंग आती रहेगी जब तक कि सीट भर न जाए। तो अब जब वेटिंग की लिस्ट आएगी, जब 28 तारीख को सेकंड लिस्ट आएगी तो आपको category वाइज नहीं आएगी, वेटिंग वाइज आएगी। मतलब सभी सर्विस category का वेटिंग एक ही रहता है, एक सीरियल में बढ़ते क्रम में दिया गया रहता है। अब उसी के हिसाब से जिसका सबसे कम रहेगा उसको पहले चांस, फिर उसके बाद वाले को, फिर उसके बाद वाले को चांस मिलता रहेगा जब तक कि सीट भर न जाए।
इस category में सबसे ज़्यादा एडमिशन होते हैं, इसलिए इसमें waiting list में भी ज़्यादा चांस मिलता है। इस लिस्ट में वेटिंग नंबर ज़्यादा आगे तक जाता है क्योंकि इस लिस्ट में rte के बच्चों का नाम भी रहता है और वे rte की वेटिंग में चले जाते हैं। अब क्या होता है, जैसे सेकंड लिस्ट जारी होगी तो वेटिंग rte के लिए भी जारी होगी और सर्विस category के लिए भी जारी होगी। तो जो ये सर्विस category की लिस्ट है इसमें सभी बच्चे रहते हैं। अब मान लीजिए पांच बच्चे बुला लिए गए rte के लिए, तो वो पांच बच्चे इस सर्विस category से कम हो जाएंगे, तो इसलिए इसका लिस्ट आगे बढ़ता है। S C S T O B C N C L quota में चांस, इस waiting list में उनकी कास्ट के सभी बच्चों का नाम रहता है। जैसे S C S T O B C N C L की लिस्ट में S C S T O B C N C L में जितने भी फॉर्म आए हैं उन सभी बच्चों का नाम रहेगा और उनको वेटिंग नंबर दिया जाएगा। अब इनमें कुछ बच्चे पहले ही rte और सर्विस category में एडमिशन ले चुके हैं, ऐसे में इनका वेटिंग नंबर ज़्यादा आगे बढ़ता है। जैसे मान लीजिए इस category से दो बच्चों को बुलाना है, अब वेटिंग वन टू थ्री और फाइव सिक्स वाले का पहले ही एडमिशन हो गया है, तो KV वाले वेटिंग फाइव को और वेटिंग सेवन को बुलाएंगे या एक से सात तक को बुला लेंगे। तो इसको समझ रहे हैं आप लोग, जो S C S T O B C मतलब जो कास्ट का आपका लिस्ट आया है उसमें जितने भी उस कास्ट के बच्चे हैं सभी को रिजल्ट निकाल कर उनका एक लॉटरी नंबर और वेटिंग नंबर दे दिया गया है, इसीलिए उनका लॉटरी नंबर और वेटिंग नंबर सेम होता है। अब उनमें से बहुत सारे बच्चे सर्विस category में और rte में एडमिशन ले चुके होते हैं। ऐसे में जब इनका अगर ये कोटा पूरा नहीं हो पाता तो जब वेटिंग से बुलाते हैं तो ज़्यादा बच्चों का चांस मिल जाता है। ज़्यादा बच्चों का मतलब ज़्यादा वेटिंग वाले को चांस मिल सकता है, क्योंकि जो एक दो तीन चार पाँच में जब देखते हैं तो बच्चे पहले ही एडमिशन ले चुके होते हैं, तो उसमें से फिर पाँचवें छठवें जैसे अभी आपको बताया उस तरीके से बुलाते हैं। S C S T O B C N C L quota में चांस, इसकी सेकंड थर्ड लिस्ट तब आती है जब इनका रिजर्वेशन कोटा पूरा नहीं हो पाता है। अगर इनका कोटा फर्स्ट लिस्ट में ही पूरा हो गया है तो इनकी कोई लिस्ट नहीं आएगी। इसमें रिस्फलिंग होती है, यानी जितने बच्चे आगे बढ़ते जाएंगे उनकी जगह नए बच्चे लिए जाएंगे। इसमें जो मैं आपको बता रहा था कि अगर वो बच्चे आगे बढ़ गए हैं, पहले किसी कोटा category में एडमिशन ले चुके हैं, तो अगले बच्चे को चांस दिया जाएगा, इसलिए waiting list वाले को चांस मिल जाता है। एसजीसी कोटा में चांस, इसकी सेकंड थर्ड लिस्ट तब आती है जब कोई बच्ची एडमिशन नहीं लेती है या rte या सर्विस category में एडमिशन ले लेती है। इस कोटा में दो सीट पर सेक्शन का आरक्षण होता है जो over and above class strength होता है। इसमें भी रिस्फलिंग होती है, यानी जितने बच्चे आगे बढ़ते जाएंगे उनकी जगह पर नए बच्चे लिए जाएंगे। तो ये एसजीसी कोटा में भी लागू होता है। अगर किसी बच्ची का दो या तीन कोटा में सिलेक्शन हुआ है और वो एडमिशन किसी एक ही मिलेगी तो सीट खाली हो जाती है, इसलिए इनको भी waiting list से बुलाया जाता है। दिव्यांग कोटा में चांस, इसकी सेकंड थर्ड लिस्ट तब आती है जब इनका रिजर्वेशन कोटा पूरा नहीं हो पाता है। ये सबसे छोटा कोटा है, इसलिए इसमें चांस भी कम मिलता है, लेकिन इसमें फॉर्म भी कम आते हैं।
वेटिंग वाले पेरेंट क्या करें? अब आप लोग बहुत परेशान हो तो ये समझ लो कि आपको करना क्या है। अगर आपकी वेटिंग कम है तो आप अपने केवी के संपर्क में रहें। अगर आपके केवी में 28 अप्रैल को कोई लिस्ट नहीं जारी होती है तो 29 अप्रैल को केवी जाकर पता करें। ये चेक करें कि आपकी कोटा या category में कितने तक वेटिंग जा रही है। केवी के एडमिशन इंचार्ज और केवी में उपस्थित अभिभावक से बात करें तो इससे आपको क्या है, वहाँ का माहौल पता लगेगा, कितनी वेटिंग जा रही। जो लोग एडमिशन करा के आ रहे हैं अभिभावक लोग, उनसे बात करें उनका कितना वेटिंग था और उनको चांस मिला कि नहीं मिला। फिर आपके बीच में कितना गैप है, तो उससे आप एक अनुमान लगा पाओगे कि आपका चांस आएगा कि नहीं आएगा। वेटिंग वाले पेरेंट्स के कमेंट सभी के भी अपनी लोकेशन और वहाँ उपस्थित लोगों के अनुसार बिल्कुल अलग हो जाते हैं। वेटिंग में तीन वेटिंग ही महत्वपूर्ण है, सर्विस category, rte और कास्ट category की वेटिंग। आप कोई भी सर्विस category में हो, यदि आपका वेटिंग कम है तो चांस मिल सकता है। वेटिंग में हमारे कमेंट्स के जवाब 100% सही नहीं हो सकते, इसलिए आप अपने केवी के संपर्क में रहें। तो आप हमारे कमेंट का जवाब न देखें, हम कमेंट का जवाब जो हमको समझ में आता है आपके कमेंट के आधार पर, उसके आधार पर हम देते हैं। तो, तो इसलिए आप केवी के संपर्क में रहें और वहां से जानकारी लेते रहें। तो ये जानकारी आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.